Hello friends, welcome back to my channel. इस वीडियो में पार्टी वेयर long gown की cutting करना बताएंगे। मैंने चार मीटर का ब्रोकेट फैब्रिक लिया है, इसको ओपन कर लेंगे। इसमें से पहले टॉप पार्ट की cutting करेंगे। फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया है, ये ओपन साइड है, दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब इसको फोर लेयर में फोल्ड करेंगे। फैब्रिक को चारों तरफ से सेट कर लेंगे। टॉप पार्ट की लेंथ 15 इंच पर मार्किंग करेंगे, दूसरी साइड भी 15 इंच पर मार्किंग करेंगे। दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ से इसकी cutting करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। फोल्डेड साइड से शोल्डर सेवन इंच पर मार्किंग करेंगे। आर्मोल सेवन पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करेंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। दो इंच आगे की तरफ बढ़ाएंगे। कॉर्नर पर वन इंच पर मार्किंग करेंगे और क्रोच कर्व बना देंगे। फ्रंट आर्मोल के लिए अंदर की तरफ हाफ इंच पर मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से। ये बैक वाला आर्मोल है और ये फ्रंट वाला आर्मोल है। अब यहीं से फिटिंग की मार्किंग करेंगे। जैसे फिटिंग है थर्टी सिक्स इंच तो उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो नाइन इंच आएगा। नाइन इंच पर फिटिंग की मार्किंग करेंगे। अब कमर की फिटिंग की मार्किंग करेंगे। जितनी भी आपकी फिटिंग है उसको फोर से डिवाइड करना है तो सेवन पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करेंगे। अब दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। वन पॉइंट फाइव इंच पर मार्जिन की मार्किंग करेंगे और लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब शोल्डर के ओपन साइड हाफ इंच पर मार्किंग करेंगे। फोल्डेड साइड से नेक विड्थ थ्री इंच पर मार्किंग करेंगे। अब दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक क्रॉस लाइन ड्रॉ कर लेंगे। टॉप पार्ट की मार्किंग कर ली है। अब इसकी cutting करेंगे। पहले बैक वाले आर्म होल से cutting करेंगे, बाद में फ्रंट वाले पार्ट को अलग करेंगे और उसके आर्म होल से cutting कर देंगे। अब मार्जिन वाली मार्किंग से cutting करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब शोल्डर की cutting करेंगे। सेंटर में कट लगाएंगे। बॉटम साइड भी सेंटर में कट लगाएंगे। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो इसमें से gown के टॉप पार्ट के दोनों पार्ट के एक साथ cutting कर ली है। अब इसमें से फ्रंट वाले पार्ट को अलग करेंगे। इसको सेंटर से फोल्ड कर लेंगे। चारों तरफ से सेट करेंगे और इसके आर्मोल से cutting कर देंगे। मार्किंग ऑलरेडी कर रखी है, एज it is इसकी cutting करेंगे। टॉप पार्ट के दोनों पार्ट की cutting कर ली है। अब स्लीव्स की cutting करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और ये फोल्डेड साइड है। स्लीव्स की लेंथ फिफ्टीन इंच ले लेंगे। एक इंच एक्स्ट्रा ले लिया है मार्जिन के लिए, तो सिक्सटीन इंच पर मार्किंग करेंगे। दूसरी साइड भी सिक्सटीन इंच पर मार्किंग करेंगे। दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ से इसकी cutting करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। स्लीव्स की विड्थ टेन इंच ले ली है।
शोल्डर की ओपन साइड से थ्री इंच पर मार्किंग करेंगे और दूसरी साइड क्रॉस लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब आर्मोल की शेप दे देंगे। इस तरीके से पहले हाफ इंच अंदर की तरफ मार्किंग करेंगे और उसके बाद इस तरीके से बाहर की तरफ मार्किंग कर लेंगे। एस शेप में इसकी मार्किंग कर लेंगे। स्लीव्स बॉटम साइड से 5.5 इंच पर मार्किंग करेंगे और 1.5 इंच मार्जिन की मार्किंग करेंगे। अब दोनों पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक क्रॉस लाइन ड्रॉ कर लेंगे। 1.5 इंच पर मार्जिन की मार्किंग कर ली है। स्लीव्स की मार्किंग कर ली है। अब एज it is इसकी cutting करेंगे। मार्जिन वाली मार्किंग से इसकी cutting करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब स्लीव्स की आर्मोल साइड से cutting करेंगे। सेंटर में कट लगाएंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो दोनों स्लीव्स की एक साथ cutting कर ली है। अब gown के बॉटम पार्ट की cutting कर लेंगे। फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया, ये ओपन साइड है और दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब इसमें से किसी भी एक कॉर्नर को उठाएंगे और ट्रायंगल की शेप में फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से फैब्रिक को ट्रायंगल की शेप में फोर लेयर में फोल्ड कर लिया। ये ओपन साइड है और इस साइड फोल्डेड साइड है। इस कॉर्नर के ऊपर gown का टॉप पार्ट रखेंगे। मैंने ये टॉप पार्ट ले लिया है। फोल्डेड साइड फोल्डेड वाला पार्ट रखेंगे। बॉटम पार्ट के ऊपर टॉप पार्ट को सेट करेंगे और इसके दोनों साइड मार्किंग कर लेंगे। अब टॉप पार्ट को हटा लेंगे। दोनों साइड मार्किंग कर ली है। मैंने ये टेप ले ली है। राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। कॉर्नर पर टेप को फिक्स रखेंगे और राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। अब इस मार्किंग पर टेप रखेंगे और बॉटम पार्ट की लेंथ पर मार्किंग करेंगे। 42 इंच पर मार्किंग करेंगे। आपकी जितनी भी बॉटम पार्ट की लेंथ है आप उसके अकॉर्डिंग मार्किंग कर लें। 42 इंच पर मार्किंग करेंगे। टेप को खिसकाते जाएंगे और राउंड शेप में मार्किंग करते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं gown के बॉटम पार्ट की मार्किंग कर ली है। अब इस एज it is इसकी cutting करेंगे दोनों साइड से। बॉटम पार्ट के टॉप से इसकी cutting करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is cutting कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब बॉटम साइड से इसकी cutting करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is cutting कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो इसमें से gown के बॉटम पार्ट के दोनों पार्ट के एक साथ cutting कर ली है।
अब इनर की cutting करेंगे। मैंने तीन मीटर का इनर फैब्रिक लिया है और इसको टू लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये ओपन साइड है और दूसरी साइड फोल्डेड साइड है। अब किसी भी एक कॉर्नर को उठाएँगे और ट्रायंगल की शेप में फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। अब इसके ऊपर gown का बॉटम पार्ट रखेंगे और इसको सेट कर लेंगे। इसको इनर फैब्रिक के ऊपर सेट करेंगे। अब मेन फैब्रिक के साइड से मार्किंग करेंगे। इनर की लेंथ फोर्टी इंच पर मार्किंग करेंगे। अब इसकी cutting करेंगे। पहले टॉप साइड से cutting करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब बॉटम साइड से इसकी cutting करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल दिया है। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो इसमें से इनर के बॉटम पार्ट के दोनों पार्ट की एक साथ cutting कर ली है। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। ये फोल्डेड साइड है और इसके ऊपर gown का टॉप पार्ट रखेंगे। फोल्डेड साइड फोल्डेड वाला पार्ट रखेंगे। चारों तरफ़ से सेट करेंगे और इसके साइड से मार्किंग करेंगे। मेन पार्ट को हटा लेंगे और एज it is इसकी cutting करेंगे। पहले बॉटम साइड से इसकी cutting करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब इसके आर्मोल से cutting करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। सेंटर में कट लगाएँगे। बॉटम साइड भी कट लगाएँगे। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो इसमें से इनर के फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों की एक साथ cutting कर ली है। तो आप देख सकते हैं, इस तरीके से gown की cutting कंप्लीट हो गई है। अब नेक की cutting करेंगे, फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया है। फोल्डेड साइड से नेक विड्थ थ्री इंच पर मार्किंग करेंगे। नेक लेंथ 5.5 इंच पर मार्किंग करेंगे। एक बॉक्स बनाएँगे और राउंड शेप में नेक की मार्किंग कर लेंगे। इस तरीके से पहले रफली मार्किंग करेंगे, उसके बाद मार्किंग को डार्क कर लेंगे। अब एज it is इसकी cutting करेंगे। अब इसको ओपन करेंगे। इनर पर फ्रंट नेक की cutting कर ली है। अब gown के मेन फैब्रिक को राइट साइड से रखेंगे। इसके ऊपर इनर फैब्रिक सेट करेंगे। इनर को चारों तरफ़ से सेट करेंगे। अब इनर के साइड से हाफ़ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा देंगे। नेक पर हाफ़ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा दिया है। अब इनर फैब्रिक के साइड से cutting करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। अब इसमें छोटे छोटे कट्स लगाएँगे, जिससे नेक ईजिली फोल्ड हो जाएगा और इसमें फिनिशिंग आ जाएगी। अब इनर को दूसरी साइड टर्न करेंगे। इस तरीके से दूसरी साइड इनर को टर्न कर देंगे।
अब नेक के ऊपर फिनिशिंग के साथ सिलाई लगाएँगे। इसके दोनों साइड सिलाई लगाएँगे और इनर अटैच कर लेंगे। मेन फैब्रिक के ऊपर इनर अटैच कर लिया है और नेक पर सिलाई लगा ली है। अब बैक नेक की cutting करेंगे। फोल्डेड साइड से नेक विड्थ सेम थ्री इंच पर मार्किंग करेंगे। लेंथ सिक्स इंच पर मार्किंग करेंगे। नेक के बॉटम साइड से विड्थ थ्री पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करेंगे और एक लाइन ड्रॉ करेंगे। एक बॉक्स बनाएँगे और राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। पहले रफली मार्किंग करेंगे, उसके बाद मार्किंग को डार्क कर लेंगे। अब इसकी cutting करेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is cutting करेंगे। अब इसको ओपन करेंगे। बैक नेक की cutting कर ली है और मेन फैब्रिक को राइट साइड से रख लिया है। इसके ऊपर इनर रखेंगे और चारों तरफ़ से सेट करेंगे। इनर के साइड से हाफ़ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा देंगे। नेक इनर के साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देंगे। सिलाई को बचाकर इसमें छोटे छोटे कट्स लगा देंगे, जिससे नेक में फिनिशिंग आएगी और ये ईजिली फोल्ड हो जाएगा। अब इनर को दूसरी साइड टर्न करेंगे और इसके चारों तरफ़ सिलाई लगा देंगे और इनर को अटैच कर देंगे मेन फैब्रिक के ऊपर। नेक के ऊपर सिलाई लगा दी है और इनर अटैच कर लिया है मेन फैब्रिक के ऊपर। इसको राइट साइड से रख लिया है। इसके दूसरे पार्ट को इसके ऊपर रखेंगे, दोनों पार्ट को एक दूसरे की राइट साइड रखेंगे, शोल्डर को शोल्डर से अटैच करेंगे और हाफ़ इंच का मार्जिन रखते हुए दोनों शोल्डर को अटैच कर लेंगे। दोनों शोल्डर पर सिलाई लगा दी है। अब इसको ओपन करेंगे। टॉप पार्ट के दोनों पार्ट को अटैच कर लिया है। gown के बॉटम पार्ट को उल्टी साइड से रख लिया है। इसके ऊपर इनर रखेंगे। अब हाफ़ इंच का मार्जिन रखते हुए इसके ऊपर सिलाई लगाएँगे और सेम तरीके से इसके दूसरे पार्ट पर भी सिलाई लगा देंगे। बॉटम पार्ट के ऊपर इनर अटैच कर लिया है और दूसरे पार्ट पर भी इनर अटैच कर लिया है। gown के बॉटम पार्ट को राइट साइड से रख लिया है। gown के टॉप पार्ट को इसके ऊपर रखेंगे, दोनों पार्ट को एक दूसरे की राइट साइड रखेंगे, सेंटर को सेंटर से मिलाएँगे और इस तरीके से हाफ़ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा देंगे। टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर लेंगे। सेम तरीके से बैक पार्ट के टॉप और बॉटम को अटैच करेंगे। gown के टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर लिया और बैक पार्ट के टॉप और बॉटम को भी अटैच कर लिया है। अब gown के ऊपर स्लीव्स अटैच करेंगे। पहले स्लीव्स को रेडी करेंगे। इनर की दोनों स्लीव्स को एक साथ फोल्ड कर लिया है। अब कोल्ड स्लीव्स की मार्किंग करेंगे। फोल्डेड साइड से टू इंच पर मार्किंग करेंगे। लेंथ टू पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करेंगे। एक बॉक्स बनाएँगे और राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। पहले रफली मार्किंग करेंगे, उसके बाद मार्किंग को डार्क कर लेंगे। अब एज it is इसकी cutting करेंगे।
एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब इसको ओपन करेंगे। अब इसको मेन फैब्रिक पर अटैच करेंगे। स्लीव्स के मेन फैब्रिक को राइट साइड से रख लिया है। इनर को इसके ऊपर सेट करेंगे। चारों तरफ से सेट करेंगे। अब इनर फैब्रिक के साइड से हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा देंगे। सेम तरीके से दूसरे वाले स्लीव्स के साइड से भी सिलाई लगा देंगे। दोनों स्लीव्स के ऊपर हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा दी है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे। इनर के साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करेंगे। अब इनर को दूसरी साइड टर्न करेंगे। इस तरीके से दूसरी साइड टर्न कर देंगे। अब डिज़ाइन के साइड से सिलाई लगाएंगे और चारों तरफ सिलाई लगाकर इनर अटैच कर लेंगे स्लीव्स के ऊपर। तो आप देख सकते हैं डिज़ाइन के साइड से सिलाई लगा लिया और चारों तरफ से इनर अटैच कर लिया और बॉटम साइड से भी फोल्ड कर लिया है स्लीव्स को और दूसरी स्लीव्स को भी रेडी कर लिया है। अब स्लीव्स को gown पर अटैच करेंगे। gown को राइट साइड से रख लिया है। अब इसके ऊपर स्लीव्स रखेंगे। स्लीव्स को और gown को दोनों को एक दूसरे की राइट साइड रख लिया है और डिज़ाइन के दोनों साइड मार्किंग कर ली है। इस तरीके से gown पार्ट को और स्लीव्स को चारों तरफ से हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा देंगे। सेम तरीके से दूसरे वाले स्लीव्स को रखेंगे, दोनों को एक दूसरे की राइट साइड रखेंगे और हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा लेंगे। gown पर दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है। डिज़ाइन की साइड ओपन शोल्डर पर और एब की पट्टी अटैच कर ली है और इसको उल्टी साइड फोल्ड कर दिया है। दूसरी स्लीव्स को भी रेडी कर लिया है। gown पर कोल्ड स्लीव्स का बहुत अच्छा लुक आया है। gown को उल्टी साइड से रख लिया है और इसके दोनों साइड फिटिंग की मार्किंग कर ली है। एज it is इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। स्लीव से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और बॉटम तक दोनों साइड सिलाई लगा देंगे। gown के दोनों साइड फिटिंग की सिलाई लगा दी है। अब gown को बॉटम साइड से फोल्ड करेंगे। मैंने ऑलरेडी मार्किंग कर ली है। मार्किंग से अंदर की तरफ इस तरीके से फैब्रिक को फोल्ड करेंगे। उसके बाद हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे। चारों तरफ से इसी तरीके से फोल्ड करेंगे और इसके चारों तरफ सिलाई लगा देंगे। gown को बॉटम साइड से चारों तरफ से फोल्ड करके सिलाई लगा दी है और इसके इनर को भी फोल्ड कर लिया है चारों तरफ से और फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा दी है। और फाइनली gown रेडी हो गया है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट्स करके बताना कि gown की वीडियो कैसी लगी। Thank you so much.